आज हम लोग सिगनीफिकर्ट डिजट्स के बारे में पढ़ेंगे कि यह जो सिगनीफिकर्ट डिजट्स हैं यह क्या छीज हैं सिगनीफिकर्ट डिजट्स जिस तरह से कि आपने scientific notation में ये method सीखा है कि कोई बहुत ही भड़ी quantity या बहुत छोटी सी quantity को आप जो है इस तरह से करते हैं scientific notation में कि वह easily readable और easily आपको याद हो सके यानि कि इस तरह से उसको convert करते हैं कि आपको याद हो सके जैसे कि आपको याद होगा कि speed of sound 300,000 km है जिसे हम लोग जो है scientific notation में convert करने के बाद 3 into 10 उस्टो पार 8 meter per second कह लेते हैं और इसे करने का तरीका आप लोग scientific notation में अच्छी तरह से सीख चूते हैं अब इसी चीज को आगे भडाते हुए अब हम लोग ने significant digits के बारे में देखना है कि significant digits कौन से digits होते हैं let's say कि अगर आपके पास कोई एक number इस तरह से given है कि ये 12.7 है और कोई आपसे ये question करता है कि आपको significant digits बताई जाए मतलब कि आपसे ये कहता है कि मुझे बताया जाए कि इस पुरी के पुरी digits में कितने significant digits आते हैं तो आप उसे कहेंगे कि इसमें 1,2,3 आते हैं means कि ये point जो 2 और 7 के दर्मियान है ये matter नहीं करता है आप कहीं भी point लगाओ कि अगर आपके test में आपके मांग साथे हैं और 20 में से let's say 20 में से आपके पास 17.5 आगे हैं तो अब ये 17.5 है आप इसे असानी से बदा सकते हैं कि इसमें significant digits जो हैं वो 3 हैं similarly अगर आपके पास इस तरह से एक और case आजए let's say कि आपके पास 1555563.278 इतना भरा digit आ रहा है और यहां पर point है तो अब भी आप इस point को neglect नहीं करेंगे आप यहीं कहेंगे कि 3 और 3 आपके पास 6 हो गया और ये 9 तो आपके पास significant digits हैं वो 9 है बस problem जो है वो 0 की case में आती है अगर तो significant digit में 0 इस side पर है 0.1253 let's say यह एक आपके पास significant digit है तो इस situation में आप यह कहेंगे इस situation में आप यह कहेंगे कि अब आपके पास जो significant digits sei उनकी जो तदाद है वो आपके पास four आजाती है यहाँ पर significant digit है वो four आजाती है इसके इनाब़ है अगर आपके पास this side way आजाते यानि कि इस तरह से आजाते आपके पास one point two five zero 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 इस तरह से अगर आपके पास 0 आ रहे हैं तो इस significant digit के अंदर ही include होते हैं इसे आप 1,2,3,4,5,6 यह आप कहेंगे कि significant digit जो है वो 6 है अब अगर आप इसी चीज को देखेंगे जो मैंने example अभी आपको दियी है अगर में इसे दुबारा यहां पर लिकूँ 0.1253 आप सौचे होंगे कि मैंने इसे 4 क्यों कह दिया significant digits को यहां पर 4 क्यों कह दिया अगर मेरे पास इस तरह से case आजाता कि 1,2,5,3,0 तो क्या तब भी मैंसे significant digits कहती है अब इन दोनों चीजे में थोड़ा सा case different हो गया आप देखें कि हम लोगोंने scientific notation पढ़ी है scientific notation के मताबिक इस decimal को यहां से यहां पर आना चाहिए था तो जब मैं इस decimal को यहां से यहां पर shift करूंगी तो यहां पर 1.253 आजेगा और चुपे decimal यहां से इस तरह shift हो है तो मुझे 10 raise to power minus 1 लगा देना चाहिए significant digits यह वारी significant digits जो है यह तो 4 इनेगी को अब उपर देखा है कि point कहीं भी हो यहां पर हो यहां दर्मियाल में हो two digits three के बाद हो four के बाद हो कितनी भी digits के बाद हो point से पहले और point से बाद वाली जो सारी digits होती है वह significant digits में ही आजाती है और इसके इलावा सिगनिफिकेंट डिजिट्स में जो साइंटिफिक नोटेशन के अगर यह कोई साइंटिफिक नोटेशन के अगर यह कोई साइंटिफिक नोटेशन के अगर यह कोई साइंटिफिक नोटेशन के इस 10 की पावर से पहले जितने भी आपके पास हिंसे आएंगे वह आपके पास स अगर इस situation की बात की जाए तो यहां पर point यहां से मुझे यहां पर shift करना चाहिए था तो 1.253 points यहां से यहां पर आया तो 10 इस्टू पार 3 आगया अब यह चीज़ जो है इस तरीके से यह जो आपके पास हिसा है 4 digits यह significant digit के अंदर आजाता है अब इसके इलावा 0 का right और left वला मस्ता तो solve हो गया let's say कि आपके पास एक और example है इस तरह से आजाती है आपके पास 800 km है 800 kg है अगर आपको इसी significant digit में represent करना हो तो इस तरह से अगर कोई आपके पास चीज़ गिवन है तो यह इसको significant digit में करने के लिए आपको least count का भी पता होना चाहिए means कि अगर आपके पास कोई भी value है तो वह value उपने least count के डिपेंड करेगी least count पे किस तरीके से depend करेगी let's say कि मैं कहती हूँ कि अगर मैं इसी इस तरह से लिखता हूँ 8 into 10, 8 point के यह point के यहां पर होगा इस point को गर मैं यहां पर लेया हूँ इस जगा तब 8.0 into 10 is to part 3 आजाएगा क्योंकि 3 decimals move किया है मैंने अब यह वाली चीज जो है मेरे पास 8.0 into 10 is to part 3 kg आजाएगी अब इसकी अंदर जो है अब इस situation में यह कहूंगी कि significant digits जो है वो 10 की power से पहले पहले 2 है तो इसी में कहूंगी कि यहां पर जो significant digits है वो 2 है जबकि least count जो है कि 8.00 into 10 is to part 3 kg तो अब इसके significant digits जो है वो 3 हो जाएगे और इसका जो least count होगा वो 100 kg होगा अगर मैं इस तरह से लिकूं 8 into 10 is to part 3 kg तो इस situation में इसके significant digits है वो 4 है जिबके least count है वो 1 kg होगा इस situation में 1 kg इसका least count होगा तो means अगर इस तरह से अगर आपके पास कोई चीज आती है तो उस पर least count ही depend करता है कि कितना least count लिया गया है जैसे कि speed of sound के अगर बात की जाए तो speed of sound में हम लोग 3 into 10 is to part 8 meter per second लिख गयते हैं तो जाहिर सी बात है उस वो जो least count होगा वो 1 meter per second रखा गया होगा तभी इसे 3 into 10 is to part 1 बल्के 1 नहीं रखा गया होगा उस situation में हमारे पास इसका least count है वो डिपेंड करता है किस situation में रखा जैसे कि यहां पर में पर 3 0 थे तो उसके हिसाब से जब मैं यहां पर 1 0 लगाया तो मुझी जो least count हो 100 kg मिला जब 2 0 7 रखे तो least count 10 मिला इसी तरह जब यहां पर 3 रखे तो least count जो है वो 1 मिल गया जैसे कि अगर आप speed of sound यह speed of light होती है ना light के speed है 3 to 10 is per 8 meter per second अगर इसका इस situation में रखकर मैं least count बताओं तो मेरे खयासे तो least count होना जाहिए कि जैसे कि speed of light जो है वो 3.00 तो जो पीर 0000 अ क्किए 300,000 km होती है km को में मेरे करते हैं तो यह हमारे पास इस तरीके से आजाती है, 300 met perder और उसके बार km को जो हम मे aç करते हैं अगर अब इस situation में यह इस तरह से है decimal को मैंने यहां से जो है यहां पर shift किया यहां पर 10 इस तो पार 8 meter per second आ जाता है अगर अब मैं सिर्फ यह लिखूँ कि 3.0 कर लों into 10 इस तो पार 8 रखो meter per second और इस situation में मुझे यह बताना हो कि इसकी जो significant digits है वो 2 है दो significant digits है तो इसका मतलब है कि इस situation में जो least count होगा वो यह 1,2,3,4,5,6 और यह 7 है means कि 7 times जो है 1 के साथ 7 times जो है 0 लगा दिया जाए यह 7 times अगर 0 लगा दिया जाए तो इतना meter per second इसके अंदर उस situation में least count होगा तो यह निकि किसी भी situation में आप किसी भी significant digit को लिखें तो यह depend करता है उसके least count पे कि उसका least count जो है वो क्या है और least count depend करता है 0 की case में इसके लावा अगर 0 किसी digit के अंदर आ जाए जैसे कि अगर इस तरह का कोई case हो let's say कि आपके पास कोई case है 2.00576 तो इस situation में जो है आपके पास significant digit जो है यह point से पहले हो तो उस situation में हम उससे scientific notation में लिख लेते हैं और scientific notation में लिखने के बाद हम जितने 0 point के बार लगाना चाहें उस हिसाब से हम इसका least count डिसाइड करके least count पे डिपेंड करते हुए हम उसकी significant digits की तदात बताते हैं तो यह significant digits के बार में था किस तरह से significant digits निकाली जाती है इसके इलागा जो significant digits होते हैं उससे हमें एक और फादा यह भी होता है कि अगर आपके पास कोई value है 43.75 तो इसे आप round कर सकते हैं इसे आप round as कर सकते हैं इस तरीके से है कि यह लिखी जा सकती है 43.8 अगर तो point के बाद यहां पर और number हो तो हम और number में से one number point से पहले वाली value में add कर देते हैं और आगे वाले हिस्से को जो है हम लोग इस तरह से करते हैं एक minute इस तरह से थोड़ा से mistake हो गया इसे हम इस तरह से करते हैं जैसे कि 43 है 43 के बाद 0.76 इस तरह से values आती चली जा रही है और आप इस पूरी value को नहीं लिखना जाए तो आप क्या करेंगे कि point के बाद सिरफ एक value लेंगे और उस value से आगे वाली value को देखेंगे जैसे कि यहां पर 5 है अब 5 जो है odd number है तो अगर यह odd है तो यहां पर आप एक add कर लेंगे तो यह 8 बन जाएगे तो इसे आप 43.8 लिख सकते हैं similarly अगर आपके पास कोई इस तरह से हो let's say कि आपके पास यहां पर इस तरह से आ रहा है कि 73.650 है तो इसे आप इस तरह से round कर सकते हैं इसे भी आप इस तरह से round कर सकते हैं कि इसे आप लिख सकते हैं कि 73.7 है चुक्कि अब भी यहां पर odd है तो odd से आप यहां पर in कर सकते हैं similarly अगर आपके पास कोई इस तरह से डिज़िड है और हम्सक्ति से जा हम पर 64.27 आपके पास हागता है तो इसमी आप इस तरह से लिख सकते हैं कि 64.4 ऐा जब क्योकि और यहाँ पर इक एड हो जाएगा लेकिन अगर यहाँ पर even आज़े जैसे कि यहाँ पर 68.38 आज LOT तो इसे आप 68.3 ही लिख सकते हैं इस कंडिशन में आप इसमें एड नहीं करते हैं जब एवन आजे तो एवन की केस में हम लोग एड नहीं करते हैं अगर यहां पर ओड हो तो ओड की केस में हम लोग एक चिस एड कर लेते हैं और अगर even हो तो even की case में हम लोग जो है वो add नहीं करते हैं हम as it is रहनी देते हैं और add भी उस situation में करते हैं जब यहां पर 5 हो means यह 5 यह 5 से कोई भाईड़ी digit आ जाती अगर यह point के बाद किसी value को हो यानि कि point के बाद आप सिर्फ 7 तक रहना चाहते थे तो 7 से आगे आपको तीन चीज़ी देखनी पड़ेंगी एक तो यह कि जो value आगे लिखी है वो 5 यह greater then 5 को दूसरी चीज़ यह कि वो अगर तो odd है तो odd होने की situation में आपके पास यहां पर add हो जाएगी यहां पर even है तो मुझे यहां से add करना जाही को तक रहाँ है लेकिन अब जो 8 हो even है तो चीज़ा कि झाहाँ यह iJA 3 में add नहीं कर पाँ यहां पर 9 ओता तो 9 बी know 5 behind me 5 होने की ओता से मैं इसमें add करे के Dog कि 해야 program 48.3 is to 9 तो मैं 38.4 कर सकती तो 5 से greater thanела और odd है तो odd की यहां पर swatches एड हैना थी तो इस तरह से significant digits हैं वह हमें ना से digit के बार में बताती हैं बलकि digits को कितरा से round off करते हैं इसके बारे में हमें हमें बताती हैं हपसाभ को समझ आ चुका होगा सिग्निफिकटिड़ को किस तरह से calculate करते हैं और किस तरह से हमारे daily life में use होती है